नमस्कार, आप देख रहे हैं PUBLIC LIVE NEWS और आपके साथ हूँ राजेश विश्वकर्मा। गुजरात विधानसभा 2022 का जो प्रचार और प्रचार जो है काफ़ी जोरों शोरों में चल रहा है। ऐसे में हर पार्टी दावा कर रही है इस बार जीत का, लेकिन जो है आपको बता दें कि चुनाव के बीच में जिस तरह से चुनावी रणनीति को लेकर कहीं ना कहीं मुद्दा बनाया जा रहा है, कहीं ना कहीं नए जो है एक आचार प्रचार के बीच में लाया जा रहा है। कल जो है इसी बात को लेकर जो है कहीं ना कहीं बीजेपी पार्टी जो है एक मुद्दा बनाकर जो है लोगों के सामने पेश कर रही है कि चुनाव के दौरान जो है कांग्रेस पार्टी जो है उसके द्वारा जो है कहीं ना कहीं जो पचहत्तर लाख रुपए का मामला जो है एक सामने आ रहा है। ऐसे में हमारे साथ जो है कांग्रेस पार्टी के जो है ऐसे ही एक व्यक्ति हैं, उनसे जानना चाहेंगे कि आखिर इस मामले में क्या उनकी राय है और किस तरह का जो है आधार पुरावा के आधार पर बीजेपी पार्टी इसको कहीं ना कहीं षड्यंत्र के रूप में देखी जाती है। सर, सबसे पहले PUBLIC LIVE में आपका स्वागत है। सर, आ, क्या लगता है सर, जिस तरह से कल जिस तरह से पार्टी जो है इसका आरोप लगा रही है बीजेपी पार्टी की कांग्रेस का पैसा है सब।
देखिए, जिस तरह से ये चीज़ों को लेकर बहस चल रही है, इससे साफ नज़र आता है कि भारतीय जनता पार्टी के कदमों तले ज़मीन खिसकने लग गई है, सत्ता उनके हाथ से जा रही है। और गुजरात जैसा प्रांत जहां से उनके प्रधानमंत्री आते हैं, जहां से उनके गृह मंत्री आते हैं, जहां से उनके कई सारे आ, मंत्री आते हैं, ऐसे प्रांत से जहां पर उनके हाथों से सत्ता जाते हुए नज़र आ रही है, तो बेबुनियाद आरोप कांग्रेस के ऊपर लगाने की कोशिश चल रही है। और ये जो पैसों को लेकर जो मामला है, ये भी एक इस तरह का आरोप लगाने का प्रयास हो रहा है, जिसके वजह से कांग्रेस के बारे में लोगों के मनों में कुछ किंतु परंतु पैदा हो। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि यहाँ पर गुजरात में कांग्रेस के हक में लोगों का एक वातावरण बनता हुआ नज़र आ रहा है।
सर, पिछली बार देखा जाए तो सत्ताईस साल से जो है गुजरात में बीजेपी की जो है सत्ता है, ऐसे में बार बार जो है आरोप लग बीजेपी कर रही है कि जो है राहुल गांधी जो है भारत जोड़ो की यात्रा कर रहे हैं, बल्कि वो भारत जोड़ो की यात्रा नहीं बल्कि तोड़ने का काम कर रहे हैं। सर, तो जिस तरह से 27 साल हो गए गुजरात में बीजेपी पार्टी को लेकर, कांग्रेस भी कहीं ना कहीं विपक्ष में रही है सर, उसकी अपनी भूमिका अदा कर रही थी। क्या लगता है सर, इस बार जो है किस तरह की भूमिका जो है वापस गुजरात में लाने की कोशिश कर रही है कांग्रेस, क्या कुछ इनपुट रहेगा, किस आधार पर जो है इस बार सरकार बनाने का दावा करती है सर?
मेरा अपना मानना है कि आज जो केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उसके रहते हुए देश के संविधान के सामने बहुत बड़ी चुनौती खड़ी हुई। आप देखते हैं कि लोकसभा राज्यसभा में काम।